हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारे चैनल पे नए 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 पेपर मैं लेकर आता हूँ। तो आइए देखते हैं, आज एक और पेपर लेकर आए उसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। पहला प्रश्न है, अजंता में कितनी जातक कथाएँ चित्रित हैं? आंसर होगा पाँच सौ सैंतालीस। फ्रेंड्स, ये पीडीएफ जो है, ये ये जो पीडीएफ हमें मिला था उस पीडीएफ ही ब्लर है, तो मुझे पता है कि आप लोगों को क्वालिटी में थोड़ा दिक्कत होगा, बट आप लोग सुनने में फोकस करिएगा, क्लियर आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में कुषाणकालीन मूर्तियाँ किस संग्रहालय में हैं? तो जो भारत में कुषाणकालीन मूर्तियाँ हैं वो मथुरा संग्रहालय में रखी हैं। नेक्स्ट है, जोगीमारा के बने, जोगीमारा के चित्र बने हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, छत पे, लाल पृष्ठभूमि पे, सफ़ेद पृष्ठभूमि पे और नीली पृष्ठभूमि पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर दो ऑप्शन सही हो सकता है, छत पर, छत पर भी है और सफ़ेद पृष्ठभूमि पर है। मगर प्रश्न के अनुसार देखा जाए तो यहाँ पे सफ़ेद पृष्ठभूमि सही होगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए लाल पृष्ठभूमि, नीली पृष्ठभूमि, मतलब प्रश्न का आशय ये है कि वो कौन से कलर की पृष्ठभूमि पे चित्रित किया गया है, तो आंसर होगा सफ़ेद पृष्ठभूमि। नेक्स्ट है, अंडाकार रूप में व्यक्ति चित्रण किस काल में हुआ है? तो आंसर होगा पहाड़ी शैली में। नेक्स्ट है, टैगोर का व्यक्ति चित्र कृति है। तो जो टैगोर का व्यक्ति चित्र कृति है वह है रामकिंकर बैज की। नेक्स्ट है, तारीख अल्फी क्या है? तो फ्रेंड्स जो तारीख अल्फी है यह है दुनिया का इतिहास, यानी विश्व का इतिहास। नेक्स्ट है, माफ कीजिएगा, कागज पर चित्र बनने शुरू हुए थे। आंसर होगा चौदहवीं सदी में। नेक्स्ट है, ऐसे नेता का नाम बताइए जिसने अपनी जीविका का आरंभ एक कार्टूनिस्ट के रूप में किया। तो आंसर होगा बाल ठाकरे। नेक्स्ट है, स्नानमग्न युवतियों के चित्रकार कौन हैं? तो आंसर होगा पाल सेजान।
निम्नलिखित में से कौन बीसवीं शताब्दी का महान चित्रकार था? आंसर होगा पिकासो। फ्रेंड्स मुझे पता है कि आ, मैं प्रश्न के साथ डायरेक्ट ही जल्दी से आंसर बोल दे रहा हूँ, तो आप लोग वीडियो पॉज करके भी आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, हर एक प्रश्न के बाद। तो आइए देखते हैं अगला। बसावन चित्रकार थे मुगल काल के। बाज नामक चित्र के चित्रकार का नाम है, तो जो बाज नामक चित्र बनाया था वो बनाया था उस्ताद मंसूर ने, आप लोगों को पता ही होगा, बहुत ही आसान प्रश्न है। नेक्स्ट है, कोटा शैली के उत्कृष्ट भित्ति चित्र देखने को मिलते हैं, तो आंसर होगा झाला जी की हवेली में। बूंदी चित्र शैली की रंग योजना कैसी है? तो जो बूंदी चित्र शैली की रंग योजना है वो है चटकीली। नेक्स्ट है, हाथी दांत की पटरियों पर चित्रण किस शैली का कार्य है? जो हाथी दांत की जो पटरियों पर चित्रण हुआ है वह हुआ है अलवर शैली में। बाल वधु किसकी कृति है? तो ये तो प्रश्न आप लोगों को पता ही होगा फ्रेंड्स, अमृता शेरगिल का है ये चित्र। अजंता की किस गुफा में हंस जातक चित्रित किया गया है? तो जो अजंता की गुफा संख्या सत्रह है उसमें आपको मिलेगा हंस जातक। किस चित्रकार ने अपना कान काटकर अपनी प्रेमिका को भेंट कर दिया था? आंसर होगा वांग वांग। बाघ गुफा चित्रों पर किस शैली का प्रभाव है? तो जो बाघ गुफा चित्रों पर अजंता शैली का प्रभाव है। राग रागनी के चित्र भारत के किस प्रदेश में मुख्यतः बने हैं? तो आंसर होगा इसका राजस्थान। नेक्स्ट होगा, नेक्स्ट है, ओम प्रकाश चौरसिया किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? आंसर होगा संतूर। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक चित्रों में मुख्य रूप से कौन सा रंग प्रयुक्त हुआ है? तो जो प्राग ऐतिहासिक चित्र हैं आप लोगों को पता ही होगा, बहुत ही आसान प्रश्न है ये, गेरू रंग का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट है, किस शास्त्रकार ने षडंग की चर्चा अपनी टीका में की? आंसर होगा पंडित यशोधर, यानी यशोधर पंडित। नेक्स्ट है, किस शैली में लघु चित्र बनने प्रारंभ हुए थे? आंसर होगा जैन।
नेक्स्ट है, रंगों की शक्ति में बढ़ावा किसमें वृद्धि करता है? तो जो रंगों की शक्ति में बढ़ावा किसमें वृद्धि करता है, तो इसका आंसर होगा तीखापन। ठीक है, नेक्स्ट है, लोगो इज़ अ, लोगो कहते हैं विभाग को, किसी, दूसरा ऑप्शन है किसी कंपनी या वस्तु के स्टाइल वाले नाम को, दिशा या संकेत को, वस्तुओं की सूची को। तो इसका जो सेकंड ऑप्शन है वही सही होगा, किसी कंपनी या वस्तु के स्टाइल वाले नाम को। नेक्स्ट देख लेते हैं, दो या दो से अधिक अक्षर एक साथ मिलकर एक बॉडी में ढालने को कहते हैं, तो इसका आंसर होगा, फ्रेंड्स इसका थोड़ा सा आंसर में डाउट लग रहा है तो इसका आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि मैं आपको गलत नहीं बताऊंगा। सो इसको आप लोग थोड़ा कहीं सर्च कर लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं, रेडियो विज्ञापन जिनमें गानों और संगीत का प्रयोग होता है वह कहलाता है। तो उसको आ, कोई भी ऐसा विज्ञापन जो रेडियो पे आपको सुनाई देता है उसमें गाने या म्यूजिक का इस तरह का प्रयोग किया जाता है तो उसको जिंगल्स बोलते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, एक इंच में रहता है तो एक इंच में कितने पॉइंट्स रहते हैं ये देखने हैं आपको। तो फ्रेंड्स जहाँ तक मुझे पता है एक इंच में बारह पॉइंट सॉरी पच्चीस पॉइंट होते हैं, बट यहाँ पर ऑप्शंस में है नहीं, तो मुझे लगता है कि जो नियरेस्ट होना चाहिए यहाँ पर, जो यहाँ पे नियरेस्ट आंसर होगा वह होगा बारह पॉइंट। ठीक है, तो नेक्स्ट देख लेते हैं, भारत में मैकेनिकल प्रिंटिंग कब शुरू हुई? तो आंसर होगा पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। यांत्रिक छपाई की शुरुआत हुई, यांत्रिक छपाई की शुरुआत जो गोवा में हुई थी। नेक्स्ट देख लेते हैं, जो व्यक्ति विज्ञापन के लिए लिखता है वह कहलाता है कॉपीराइटर। नेक्स्ट होगा, भारत में छपने वाले पहले अखबार का नाम क्या था? तो आप लोगों को पता ही होगा, बंगाल गजट। इसको हिक्की गजट भी कहते हैं क्योंकि इसका जो प्रकाशन किया था जेम्स जेम्स अगस्त हिक्की ने किया था 1780 में। ठीक है, और दो साल दो साल बाद ही इस न्यूज़पेपर को बंद कर दिया गया। ठीक है, तो इसको 1780 में इसका प्रकाशन किया था जेम्स अगस्त हिक्की ने, तो इसलिए इसको हिक्की गजट भी कहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, किसी समाचार पत्र के एक कॉलम का पंक्तिमान मेजर है, तो आंसर होगा, मतलब किसी एक समाचार पत्र में जो कॉलम होते हैं तो उसका कॉलम का जो साइज होता है वो कितना होता है, तो वो होता है 4.5 सेंटीमीटर। नेक्स्ट देख लेते हैं, बड़े अक्षरों को कहते हैं, तो बड़े अक्षरों कहते हैं अपर केस। ठीक है, नेक्स्ट है, मूल रंग कौन सा होता है? तो फ्रेंड्स आपको पता है लाल, पीला, नीला मूल रंग होता है। तो मूल रंग कौन सा है? तो नीला इसमें ऑप्शन में है, तो नीला मूल रंग हो जाएगा, ठीक है। बाकी बादामी, हरा और ये और नारंगी ये सब है सेकेंडरी और सेकेंडरी कलर है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, ओरिजिनल नेम फॉर पोस्टर, ओ सॉरी माफ़ कीजिएगा, ओरिजिनल नेम फॉर पोस्टर यानी कि पोस्टर का प्रारंभिक नाम क्या था? तो आ, मुझे जहाँ तक पता है इसका बिलबोर्ड नाम था। बाकी आप लोग थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, हाईवे तथा मुख्य सड़कों पर की जाने वाली आउटडोर पब्लिसिटी को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं होर्डिंग्स, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में रंगीन टीवी प्रसारण कब शुरू हुआ था? तो फ्रेंड्स भारत में रंगीन टीवी प्रसारण उन्नीस सौ बयासी में हुआ था। अब फ्रेंड्स भारत में टीवी प्रसारण अगर पूछता है तो आपको लगाना है उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक है। और अगर रंगीन टीवी पूछता है तब आपको लगाना है उन्नीस सौ बयासी। नेक्स्ट देख लेते हैं, उस प्राचीन शास्त्र का नाम बताइए जिसमें कला के छह अंगों की चर्चा करी गई है। आंसर होगा जयमंगला। नेक्स्ट देख लेते हैं, दिलवाड़ा मंदिर किससे बना है? मकराना मार्बल से। कंदरिया महादेव मंदिर किससे संबंध है? तो जो कंदरिया महादेव मंदिर है वह संबंधित है हिंदू धर्म से, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से मूर्तिकार को पहचानिए। तो फ्रेंड्स जो डीपी राय चौधरी हैं मूर्तिकार हैं, आप लोगों को पता ही होगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी रंगत गर्म है? तो फ्रेंड्स पहला जो ऑप्शन है वही सही होगा, लाल और नारंगी, ये दोनों गर्म कलर होते हैं, ठीक है। उसके बाद चित्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक है, तो जो चित्र के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण जो घटक है वह होता है अच्छा संयोजन, ठीक है। नेक्स्ट, जातक कथाएँ क्या हैं? तो जो जातक कथाएँ हैं बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएँ हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, चित्रकला की बसोहली शैली आधारित है। तो जो चित्रकला की बसोहली शैली है वह आधारित है लोक कला पर।
नेक्स्ट देख लेते हैं, सेट स्क्वायर होते हैं जो, अ, सेट स्क्वायर जो होते हैं, अ, फ्रेंड्स इसका थोड़ा सा मुझे डाउट लग रहा है, बट मुझे स्क्वायर का पता है चौकोर, तो मैं उसी हिसाब से गेस करके मैं चौकोर लगा रहा हूँ, बट आप लोग देख लीजिएगा एक बार इसको, ठीक है। मेरे हिसाब से चौकोर ही होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, सभी ललित कलाओं के एक समान तत्व को बताइए। सभी ललित कलाओं के एक, एक समान जो तत्व है वो होता है लय। सभी कोई भी ललित कला है अगर उसमें लय नहीं है तो फिर वो बेकार लगेगा, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट, गुरु पंडित रविशंकर कौन सी कला से जुड़े हैं? आंसर होगा सितार। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख लेते हैं समय, तेरह मिनट, अ, में आप लोगों का लगभग, अ, पचास क्वेश्चन हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो चैनल को Subscribe कर लें, लाइक कर दें, कमेंट करें कोई डाउट्स हो तो, और अगर आप लोगों के पास ऐसा ही कोई पेपर हो तो आप हमें भेज, भेज सकते हैं, ठीक है। और, अ, उसके बाद, अ, जो है अपने फ्रेंड्स को शेयर कर लीजिए, सपोर्ट करिए, ठीक है। Thank you so much, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।